आज हम लोग कक्षा दस प्रश्नावली आठ दशमलव एक के प्रश्न संख्या नौ को सॉल्व करेंगे। त्रिभुज एबीसी में जिसका कोण बी समकोण है, यदि tan थीटा बराबर एक बटे रूट तीन तो निम्नलिखित का मान ज्ञात करें। हमें ये दिया हुआ है और एक त्रिभुज है एबीसी जो समकोण त्रिभुज है, उसमें टेन ए बराबर एक बटे रूट तीन दिया हुआ है। इसकी मदद से हम लोग sine A cos C cos A sine C का मान ज्ञात करेंगे और इसमें रखेंगे और इसको सॉल्व करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक त्रिभुज एबीसी है, मतलब त्रिभुज एबीसी बनाना वो त्रिभुज समकोण है, तो हम लोग त्रिभुज समकोण त्रिभुज बना लेंगे जिसमें बी समकोण है। तो यहाँ पे बी समकोण दे देंगे और ए सी आप कहीं भी दे सकते हैं, तो हम ए यहाँ पर और सी यहाँ पर मान सकते हैं। टेन ए बराबर एक बटे रूट तीन दिया है, तो हम लोग यहाँ पे इसका यूज करेंगे। गिवन मतलब दिया है टेन ए बराबर एक बटे रूट तीन। टेन ए का सूत्र जो होता है लंब बटे आधार होता है, मतलब लंब बटे आधार। यहाँ पे टेन ए का मान दिया है, मतलब इस एंगल के लिए, इस कोण के लिए इसका आधार ये हो गया, तो यहाँ पे आधार क्या है रूट थ्री, मतलब ए बी का मान रूट थ्री हो गया। और टेन ए के लिए इसी के सामने का जो भुजा होता है वो लंब होता है, मतलब लंब का मान एक हो गया। तो हमको चाहिए क्या, हमको कर्ण चाहिए ताकि हम लोग साइन और कॉस का मान ज्ञात कर सकें। तो समकोण त्रिभुज एबीसी में, समकोण त्रिभुज एबीसी में देखिएगा A C square A B square plus B C square, कहाँ से, तो ये पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से, ठीक। हमको ए सी का मान चाहिए और ए बी का मान यहाँ पे हम लोग क्या रखें, रूट थ्री का स्क्वायर और बी सी का मान वन का स्क्वायर, थ्री का रूट थ्री का स्क्वायर थ्री होता है और वन का वन फोर। जब ये स्क्वायर इस साइड आएगा तो रूट फोर, तो क्या आएगा टू, मतलब इस कर्ण का मान हम लोग का क्या निकल गया, टू निकल गया। हमको चाहिए क्या, sine C cos, sine A cos C cos A sine C, और हम लोग इसमें रखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे निकाल लेंगे साइन ए।
कॉस सी और कॉस ए साइन सी। तो एक एक करके सबका मान निकाल लेंगे। देखिए कोण ए के लिए इसका कोण ए के सामने का ये भुजा है तो ये क्या हो जाएगा लंब, तो लंब बटे कर्ण होता है, तो लंब हमारा क्या है बी सी और कर्ण क्या है ए सी, तो बी सी का मान वन और ए सी का मान हम लोग टू निकालें। उसी तरह सी कॉस सी इस एंगल के लिए, इस कोण के लिए आधार ये हो गया बी सी और कर्ण ए सी हो गया, तो बी सी का मान एक और ए सी का मान दो। कॉस ए के लिए इस एंगल के लिए, इस कोण के लिए आधार ये हो गया ए बी और कर्ण सेम रहता है ए सी, रूट थ्री बटे दो। उसी तरह इस एंगल के लिए आधार ये हो गया, लंब ये हो गया, तो साइन सी बराबर ए बी बटे ए सी रूट थ्री बटे टू। ठीक, अब हम लोग इसको एक एक करके सॉल्व करेंगे। तो साइन ए का मान हम लोग का पीछे आया था वन बाय टू, उसी तरह कॉस सी का मान आया था वन बाय टू और कॉस ए का मान आया था रूट थ्री बाय टू और साइन सी का मान आया था रूट थ्री बाय टू। यहाँ पर इंटू होगा, इसको सॉल्व करेंगे वन टू टू जा four plus root three into root three three और टू टू जा फोर, एलसीएम आएगा नीचे four, one plus three four by four, answer one. उसी तरह दूसरे में कॉस ए का मान आया था रूट थ्री बाय टू और कॉस सी का मान आया था वन बाय टू, माइनस से माइनस देंगे, साइन ए का मान आया था वन बाय टू और साइन सी का मान आया था रूट थ्री बाय टू। इसको सॉल्व करेंगे, टू टू जा four, root three into one root three minus दो दूनी चार, root three into one root three, ये दोनों सेम है, कट जाएगा, आंसर आएगा जीरो। दोस्तों यही था सवाल।